Marvel studios की black panther movie के पांच ऐसे फैक्ट्स जो आप नहीं जानते होंगे। इस मूवी की डायरेक्टर रायन कूगलर नौ साल के थे, तब वे अपने स्थानीय कॉमिक बुक स्टोर जाते ही और एक दिन वो उन्होंने सबसे पहली बार किसी ब्लैक ह्यूमन के तौर पर कोई सुपरहीरो यानी कि Black Panther को देखा था। गजब की बात तो ये है कि कॉमिक में Black Panther का अवतार बिल्कुल उनके जैसा दिखता था। Chadwick boseman ने Black Panther के लिए कभी ऑडिशन ही नहीं दिया, बल्कि Marvel studios के प्रेसिडेंट ने खुद सामने से चैडविक को Black Panther के रोल के लिए अप्रोच किया था। Black Panther movie के साथ मार्वल की एक और biggest movie Avengers infinity war को एक साथ फिल्माया गया था और बड़े पैमाने पर Wakanda का इस्तेमाल किया गया था। इसमें इन्फिनिटी वॉर में दिखाई देने वाले Black Panther के कैरेक्टर सीधे एक फिल्म की शूटिंग से दूसरी फिल्म पर चले जाते थे। Black Panther की स्क्रिप्ट राइटिंग के दौरान Ryan Coogler Kraven the Hunter को मूवी में इंट्रोड्यूस करना चाहते थे। Marvel comics में क्रेवन Black Panther का लंबे समय से दुश्मन रहा है, पर क्रेवन मुख्य तौर पर स्पाइडरमैन का विलेन है, इसलिए इसके फिल्म राइट्स सारे सोनी एंटरटेनमेंट के पास थे। और जब मार्वल सोनी के पास राइट्स खरीदने गया तो सोनी ने मना कर दिया। और तो और मजे की बात तो यही कि सोनी के पर Black Panther के भी राइट्स थे, पर उसने ये कैरेक्टर का इस्तेमाल किया ही नहीं और बाद में 2005 में मार्वल को वापस बेच दिए। सऊदी अरब में पिछले 30 साल के लिए मूवी थिएटर पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। उस प्रतिबंध को दिसंबर 2017 में हटा लिया गया और उसके अगले साल में थिएटर में पहली फिल्म की स्क्रीनिंग हुई और वो फिल्म और कोई नहीं बल्कि Black Panther ही थी।